नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बेहद ही शक्तिशाली उपाय बताने वाले हैं। इस उपाय को केवल आप तभी करें जब आपके पास इसके अलावा कोई और चारा ही ना बचा हो। दोस्तों, कभी-कभी व्यक्ति अपने जीवन में कारण व अकारण शत्रुता पैदा कर लेता है, यानी कि चाहे ना चाहे उसके जीवन में शत्रु आ ही जाते हैं। कभी-कभी शत्रु इतने ताकतवर होते हैं कि उनके आगे हमारी हर प्रकार के प्रयास भी विफल हो जाते हैं। कभी-कभी वे शत्रु हमारे अपने घर के, अपने रिश्तेदार या फिर अपने ही लोग होते हैं और कभी-कभी बाहर के लोग भी होते हैं। जाने अनजाने हमारी तरक्की से जलने वाले लोग या फिर हमारी किन्हीं बातों का किसी को बुरा लगा हो उसके कारण बने हुए शत्रु ऐसे होते हैं जो कि हमें पता भी नहीं चलता है और वे शत्रुता निभाते हैं। यह बात और है कि उन लोगों को जब भी कोई गलत कार्य करते हैं तो उसका फल व परिणाम भोगना ही होता है। लोग मानते हैं कि उन्हें इसका कोई परिणाम नहीं भोगना होगा, लेकिन आप जो भी कर्म अच्छा या बुरा अपने जीवन में करते हैं उसका परिणाम तो आपको भोगना ही होता है। आज नहीं तो कल आपको उसका परिणाम अवश्य ही भोगना होगा। उसी प्रकार से यदि कोई व्यक्ति गलत क्रिया करता है, गलत मंशा से करता है, तो उसका परिणाम उसे उसे भोगना पड़ता है। लेकिन दोस्तों, कभी-कभी हम सही होते हैं लेकिन फिर भी हमारे कई दुश्मन यानी कि शत्रु बन जाते हैं। ऐसी स्थिति में कई बार शत्रु इतना ताकतवर होता है कि हमारा पूरा परिवार तक भी रास्ते पर आने के कगार पर हो जाता है। इसीलिए दोस्तों, जब आपके पास कोई और चारा ना बचे तो आप इस उपाय को अवश्य करें, वरना बिल्कुल भी ना करें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे शत्रुता नष्ट करने का एक खतरनाक व वशीकरण से युक्त एक ऐसा उपाय जिसे करने से कभी भी विफलता हाथ नहीं लगती है, हमेशा ही आप सफल होते हैं, आपके सभी शत्रु घुटने टेक देते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले हम आपसे एक अनुरोध करना चाहेंगे कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले से सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त उपाय जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। दोस्तों, आज से पहले भी हमारे चैनल पर बहुत से ऐसी वीडियो है जिसमें हमने शत्रुओं का नाश करने के लिए टॉयलेट में यानी कि बाथरूम में बहुत सी चीजें डलवाई हैं, कागज पर लिखकर या फिर नमक आदि बहुत सी चीजें डलवाई हैं शत्रुओं को नाश करने के लिए। यह उपाय भी कुछ उस जैसा ही है, लेकिन उन सभी से ज्यादा शक्तिशाली है। बल्कि आज की इस वीडियो में हम आपको एक मंत्र भी बताएंगे, लेकिन इन मंत्रों का केवल तभी इस्तेमाल करें जब आपके पास कोई और चारा ना बचे। दोस्तों, इस उपाय में आप अगर मंत्र का जाप नहीं भी करते हैं या फिर किसी और मंत्र का जाप भी करते हैं तो इसका प्रभाव और भी ज्यादा बढ़ जाता है। अगर आप मंत्र का जाप ना भी करें तब भी इसका प्रभाव बहुत ज्यादा शक्तिशाली होता है। इसके लिए आपको अपने घर के टॉयलेट के फर्श पर अपने शत्रु का नाम लिख लेना है और उसी के ऊपर आपको प्रतिदिन टॉयलेट करना है। जितनी बार आप इस क्रिया को दोहराएंगे उतना ही ज्यादा आपका शत्रु तड़प उठेगा और चारों तरफ से धीरे धीरे खत्म होने लगेगा। हर प्रकार से उसकी शक्ति हीन होती जाएगी और आपको वह परेशान करना छोड़ देगा। इस क्रिया को बार बार दोहराने से शत्रु का दिमाग ही काम करना बंद कर देता है और वह कुछ भी सोचने समझने की शक्ति में ही नहीं रहता है कि किस प्रकार से मैं फला फला व्यक्ति को परेशान करूं या उसको नुकसान पहुंचाऊं। इसीलिए वह अपनी सभी क्रियाओं को बंद कर देता है और आप अपने सुकून भरी जिंदगी को जीने लगते हैं। जैसा भी आप उस शत्रु के बारे में सोचते हैं, जितना भी आप उसे नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, यह क्रिया आपको वह अपने मन में रखते हुए कि मैं उस व्यक्ति का इतना नुकसान करना चाहता हूं या फिर उसे अपने आप से इतना दूर करना चाहता हूं, उसे इतनी हानि पहुंचाना चाहता हूं, अपने मन में सोचते हुए उस व्यक्ति के नाम पर ही टॉयलेट कर दे। दोस्तों, आप देखेंगे कि आपके जीवन से वह शत्रु बिल्कुल ही अंत कर देगा। अगर आपके शत्रु एक या से ज्यादा है तो आप उन सभी का नाम टॉयलेट के फर्श पर लिख सकते हैं और इस क्रिया को कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी।